नमस्कार दोस्तों, आज जिस व्यक्तित्व की हम इस वीडियो में चर्चा करने जा रहे हैं उनको वैसे तो कोई इंट्रोडक्शन की ज़रूरत नहीं है, पर फिर भी आप लोगों की जानकारी के लिए मैं बता दूँ, आज हम जिनके बारे में बात करने जा रहे हैं उनका नाम है जमनालाल बजाज। उनके 45वें राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार की आज हम इधर बात करेंगे और थोड़ा सा उनके बारे में भी जानेंगे कि वो कौन थे और उन्होंने क्या-क्या कार्यक्रम भी हमारे देश के लिए करे हैं। तो देखिए, मैं आपको बताऊँ तो उन्होंने चाहे खादी हो, चाहे दलित का कल्याण हो, महिला मुक्ति या व्यवसाय से रिलेटेड कुछ भी चीज़ हो, तो उन्होंने उसमें बढ़ चढ़कर काम किया और महात्मा गांधी जी ने उनको अपने पांचवें पुत्र के रूप में भी अपनाया था। तो ये अपने आप में हमारे लिए बहुत बड़ी बात है। अब आज मैं आपको इस वीडियो के जरिए क्या बताने जा रहा हूं, तो जो जमनालाल बजाज foundation है उन्होंने चार तरीके के पुरस्कार निकाले हैं और उसकी राशि जो है वो 20 लाख रुपए प्रत्येक पुरस्कार की है। इसका मतलब मैं आपको बता दूं कि चार तरीके के पुरस्कार उन्होंने निकाले हैं जिसको आप 31 जनवरी 2023 तक अप्लाई कर सकते हैं। तो अब उसमें क्या-क्या कैटेगरीज है ये मैं आपको बता देता हूं। The four categories of Jamnalal Bajaj Awards are instituted to promote and propagate Shri Jamnalal Bajaj philanthropic vision as also Gandhian ideology for rural development. There are 3 national awards and 1 international awards as listed below. तो पहला अवार्ड जो है वो है रचनात्मक कार्य के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार, award for construction constructive work. अगर आपने किसी भी तरीके का कोई रचनात्मक क्रिएटिव वर्क किया है तो उसके लिए आपको ये पुरस्कार दिया जाएगा। दूसरा है आपका, अगर आपने किसी ग्राम विकास हेतु विज्ञान और टेक्नोलॉजी में अगर आपने कोई काम किया है तो आपको rural development में वो आपको करना होगा। तीसरा, जो अगर आपने किसी महिला और बाल विकास एवं कल्याण के लिए कोई अगर कार्य किया है तो उसके लिए आपको ये प्राइज़ दिया जाएगा। चौथा है, आपने अगर कहीं भी विदेश में gandhian वैल्यूज़ को प्रमोट किया है तो चौथा अवार्ड उस चीज़ के लिए दिया जाएगा। पहले इसकी धनराशि 10 लाख रुपए रखी गई थी, पर बर्थ एनिवर्सरी है इस वजह से इस प्राइस को बढ़ाकर 20 लाख रुपए कर दिया गया है। अब अगर आप इनके बारे में जानना चाहते हैं कि यहाँ पर कौन-कौन से लोग हैं तो आप इनके बारे में यहाँ से देख सकते हैं। और जब भी इस प्रोसेस का सिलेक्शन होता है उसमें कैसे-कैसे वो प्रोसीजर होता है और आपको कहाँ लॉगिन करना है वो सब मैं आपको आगे बता दूंगा। अगर हम बात करें तो ये जो अवार्ड फंक्शन होता है उसमें chiefguest कौन-कौन होते हैं तो आप देख सकते हैं कि जो प्रेसिडेंट रहे हैं हमारी कंट्री के, जो हमारे प्राइम मिनिस्टर रहे हैं, वाइस प्रेसिडेंट रहे हैं, तो ऑलमोस्ट बड़े-बड़े लोग इधर यहाँ पर आते हैं। तो आप जैसे देख सकते हैं कि 2021 में कैलाश सत्यार्थी जिनको नोबेल पीस से नवाजा गया था बचपन बचाओ आंदोलन के तहत। तो और अगर आप ये हिंदी में पढ़ना चाहते हैं तो आप ये हिंदी में भी पढ़ सकते हैं। अब बात कर लेते हैं कि आपको कौन सी वेबसाइट पर विजिट करना है। आपको सिर्फ क्या करना है, आपको लिखना है jamnalalbajajawards, jamnalalbajajawards dot O R G और बस वहाँ पर जाकर आपको लॉगिन कर देना है और अपनी सबमिट कर देनी है ऑनलाइन एप्लीकेशन। अंतिम तारीख मैं आपको दोबारा बता दूंगा, 31 जनवरी 2023 है, तो उसको आप जल्दी से जल्द अप्लाई करें और इसको लोगों के साथ शेयर भी करें। बहुत बहुत धन्यवाद।